नमस्कार, बंसल न्यूज देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ विजय कुमार पंड्या। भारत जोड़ो यात्रा में अभिनेत्री स्वरा भास्कर के शामिल होने पर सियासत तेज हो गई है। बीजेपी इसको लेकर कांग्रेस को घेर रही है और यात्रा पर भी कई सवाल उठाए हैं। हालांकि बीजेपी की आपत्ति पर स्वरा भास्कर ने भी जवाब दिया। क्या कहा, आपको सुनवाते हैं।
भारत जोड़ो यात्रा की इस तस्वीर ने एक बार फिर बवाल मचाया है। बॉलीवुड अभिनेत्री स्वरा भास्कर भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ चली, लेकिन उनके यात्रा में शामिल होने पर सियासी बवाल मच गया है। जाहिर है स्वरा भास्कर कई बार अपने बयानों को लेकर विवादों में रही हैं। अब बीजेपी ने इस मौके को लपक लिया है और भारत जोड़ो यात्रा में स्वरा भास्कर के शामिल होने पर कई सवाल खड़े कर दिए हैं। बीजेपी पूछ रही है कि भारत को तोड़ने की इच्छा रखने वाले लोग भारत जोड़ो यात्रा में क्या कर रहे हैं। बीजेपी ने इस यात्रा को टुकड़े टुकड़े गैंग को सपोर्ट करने वाली यात्रा बताया है।
ये वही स्वरा भास्कर जी हैं जो सेना के मॉब लिंचिंग, हॉरर किलिंग, पाकिस्तान के समर्थन में तारीफ के कसीदे करती थी। ये वही स्वरा भास्कर हैं। ये सब टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग, उस मानसिकता के लोग, उसको समर्थन करने वाले लोग, राष्ट्र के विरोधी लोगों को समर्थन करने वाले लोग हैं। वो सब आपकी यात्रा में शामिल। क्या ये भारत जोड़ो की जगह भारत तोड़ो वाले लोगों को समर्थन करती नहीं है यात्रा दिख रही?
इधर स्वरा भास्कर ने बंसल न्यूज से खास बातचीत में कहा कि समाज में लगातार नफरत बढ़ रही है और राहुल की यात्रा उसी के खिलाफ है, इसलिए वो इस यात्रा में शामिल हो रही है। बीजेपी को ना जाने क्यों उनसे परेशानी है।
अब ये तो वही बताएंगे, ये तो वो बेहतर बताएंगे कि उनको, अ, इतना ध्यान मेरे ऊपर क्यों दिया जाता है। मैं, मैं नहीं समझती कि मैं इस इतने ध्यान के लायक हूँ। लेकिन देश के प्रति प्रेम जो है वो कभी नफरत से आप नहीं व्यक्त कर सकते हैं। नफरत कभी प्रेम, किसी भी तरीके के प्रेम का राह नहीं हो सकता है। नफरत हर युग में गलत ही रहा है। अम, तो ऐसे वक्त में ये संदेश, मोहब्बत का संदेश, दोस्ती का संदेश, बंधुत्व का संदेश, जो कि हमारे संविधान का संदेश है।
यात्रा में स्वरा भास्कर से पहले कन्हैया कुमार के शामिल होने पर भी खूब बवाल मचा था। उस वक्त भी यात्रा को लेकर तरह-तरह के सवाल उठ रहे थे। बीजेपी ने इस मौके को भुनाते हुए कांग्रेस को घेरने की कोशिश की थी और एक बार फिर स्वरा भास्कर को लेकर बीजेपी कांग्रेस पर हमलावर है, क्योंकि बीजेपी स्वरा भास्कर को टुकड़े-टुकड़े गैंग की सक्रिय सदस्य बताते आई है। पाकिस्तान को लेकर उनके बयानों ने कई बार बवाल मचाया है। राहुल की यात्रा पर स्वरा भास्कर की मौजूदगी क्या असर डालेगी, ये भी जल्द साफ हो जाएगा। Bureau report, Bansal news.
तो अब की बार स्वरा भास्कर के किसी भी बयान से कोई हंगामा नहीं मचा है। यात्रा में शामिल होने पर कुछ सियासी सवाल शुरू हुए हैं और इस सियासी बहस में हमारे साथ कुछ खास मेहमान हैं, उनका तारुफ आपसे करवा देता हूं। राजनीतिक मेहमान हमारे साथ जुड़ रहे हैं अभय प्रताप सिंह जी, BJP प्रवक्ता हैं, स्वागत है आपका। सुदेश शर्मा साहब Congress प्रवक्ता हैं, प्रखर वक्ता हैं, हमेशा से अपनी बात मजबूती से रखते आए और एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी सीधे हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे भी हम बातचीत करेंगे। अब मनोज, जब आपने बात की स्वरा भास्कर से तो साफ तौर पर उन्होंने कहा कि मोहब्बत से जीता जाता है, मोहब्बत की वो बात कर रहे हैं, तो कहाँ नफरत पैदा हो रही है और किस मोहब्बत से वो मोहब्बत की बात कर रही हैं? क्योंकि एक शेर मैं आपसे शुरुआत करूं उस बात की, लेकिन एक शेर कह देता हूं कि मेरी महफिल में वो मोहब्बत की बात करते हैं जो हमेशा तलवार से बात करते हैं। ये जो ट्वीट वो करती थी, उन ट्वीट के बाद अब जब वो एक यात्रा में शामिल हुई हैं, यहां फिलहाल कोई विवाद नहीं है, लेकिन विवाद तो उनके उस बयान में भी है जब आपने बात की कि मोहब्बत, नफरत, तो ये कहां से है? क्या ये यात्रा में शामिल होने के बोल हैं या फिर वो यात्रा में शामिल हुई है तो कम से कम ये लगना चाहिए कि वो इस फील में हैं, वो वो इस यात्रा को फील कर रही हैं, उसके मोटो को फील कर रही हैं।
देखिए विजय, चीज़ें बहुत बदली है। अब ये नहीं है कि आप बहुत ही पॉजिटिव कोई बयान देंगे या सकारात्मक बात करेंगे तो उससे ही वाहवाही आपको मिल जाएगी। कई बार नकारात्मक भाव से भी वाहवाही मिलती है और जब से सोशल मीडिया का दौर ज़्यादा चला है तो फिर इस तरह की चीज़ें दिखाई देती है।
जी
वो किसी के अंदर भी हो सकती है, वो किसी पार्टी में हो सकती है, BJP में, Congress में, या फिर स्वरा भास्कर जैसे लोगों में। और आप देखिए वही सब है, क्योंकि उनके साथ भी आज एक पूरी सोशल मीडिया की टीम भी चल रही थी, वो भी अपने तरह से अपनी बातें रख रही थी। तो मैं अ, समझने की कोशिश भी कर रहा था कि आखिर है क्या। लेकिन ये सच है कि स्वरा भास्कर आज राहुल गांधी के साथ चली, बंसल न्यूज़ से भी उन्होंने बात की। उन्होंने ये भी कहा कि विचारधारा से किसी का पेट नहीं भरता, विचारधारा से किसी की रोजी रोटी नहीं चलती। तो फिर विचारधारा तो ये भी एक विचारधारा है, जिस विचारधारा की वो बात कर रही कि नफरत की राजनीति से कुछ नहीं होगा, आप नफरत की बात मत करिए। पर नफरत है कहाँ? क्या पाकिस्तान की वो बात करती है तो क्या उसको नफरत माना जाए, या जिस तरह कश्मीर या बाकी अन्य मुद्दों पर वो अपने बयान देती रही तो क्या उसको देखा जाए? तो देखिए, देखने का नजरिया अलग-अलग हो सकता है। उनका नजरिया ये अलग है, वो मानकर चलती है कि शायद जो लोग आगे बढ़ रहे हैं या देश को चला रहे हैं वो नफरत भरी बात करते हैं। पर आज राहुल गांधी के साथ वो नजर आई है, उन्होंने अपने तरह से सकारात्मक बात कही है। लेकिन इतना ज़रूर है कि जब वो आई हैं तो माहौल गर्म है, बहस भी गर्म है। और चाहे बात BJP के तमाम नेताओं की, वीडी शर्मा ने भी ट्वीट करके अपने बयान के जरिए ये कह दिया कि ये वही पाकिस्तान की तारीफ करने वाली स्वर, स्वर, स्वर भास्कर, स्वरा भास्करा है, या फिर बात करें नरोत्तम मिश्रा की, उन्होंने भी कह दिया।
जी जी
लेकिन जो बातें जिसका तरफ आप इशारा कर रहे थे, तो मुझे लगता है कि नफरत तो कहीं नहीं है, नफरत आपकी सोच में है। और नफरत चाहे BJP बात करे या Congress बात करे, नफरत से तो सबको बचना पड़ेगा, क्योंकि हिंदुस्तान।
वाकई, और इस हिंदुस्तान पर बार बार हिंदुस्तान बोलने से नहीं, उसको फील भी करना पड़ेगा कि हाँ आप हिंदुस्तान में हैं।
आखिर स्वरा भास्कर के शामिल होने पर इतना विवाद क्यों है? जरा थोड़ा सा आपको इतिहास टटोलने की भी जरूरत है। कुछ ग्राफिक्स आपको दिखाता हूं कि आखिर उनके कुछ बयान ऐसे थे। तालिबान से हिंदुत्व की तुलना करना, विवादित डॉक्यूमेंट्री काली के समर्थन में ट्वीट करना, हिजाब विवाद की तुलना द्रौपदी चीरहरण से करना, पद्मावत फिल्म को लेकर भी एक विवादित बयान दिया, मैं उसका जिक्र यहां नहीं करूंगा। साल 2018 में सेना को लेकर भी एक ट्वीट था, बेवकूफ तक का शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया। खैर वो विवादित बोल है, मैं उनको वापस रिपीट नहीं करना चाहता। लेकिन सीधे मैं स्वदेश जी आपके पास आता हूं। आप इस यात्रा में लंबे समय से इसमें साथ रहे हैं, साथ चले हैं। ये BJP को बोलने का मौका क्यों दे रहे हैं आप लोग कि टुकड़े टुकड़े गैंग वाले सदस्य पाकिस्तान के नारे, हालांकि हर एक चीज़ का अलग अलग यहाँ रोल है कि वो किसने कैसे कहा, लेकिन ये जो चीज़ें जुड़ती जा रही है ना, ये कहीं ना कहीं यात्रा को आपको नहीं लगता कि थोड़ा सा उसका उसकी ग्रेविटी को उसको फीकापन ला रही है?
जब भारत जोड़ो यात्रा का शुभारंभ हुआ कन्याकुमारी से, तो उस समय भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं ने कहा कि काय की यात्रा, हम राहुल को गंभीरता से नहीं लेते कभी। और जब कर्नाटक से वो कर्नाटक की ओर बढ़ी तो बोला अरे यार इनके साथ तो सफल हो गई, लेकिन कर्नाटक में सफल नहीं हो पाएगी। और कर्नाटक से जब वो आगे बढ़े साउथ की तरफ, तब भी उन्होंने यही सवाल किया था कि वहाँ तक तो चल गए पर साउथ में नहीं चल पाएंगे। और साउथ से जब उन्होंने कदम महाराष्ट्र में रखा तब भी कमोबेश यही सवाल भाजपा के रहे हैं। और महाराष्ट्र से जब Madhya Pradesh में आए तो मैं वहाँ मौजूद था बुरहानपुर के बोरदली गांव में, और वहाँ स्थिति ये थी कि हज़ारों नहीं लाखों की संख्या में लोग थे। और उसमें क्या क्या कांग्रेसी आरएसएस के व्यक्ति तक ने आके स्वागत किया। सरस्वती शिशु मंदिर जिसका संचालन आरएसएस करती है बोरदली गांव में, उन्होंने अपने स्कूल के सामने बैनर लगा के स्वागत किया राहुल गांधी का। तो राहुल गांधी प्रेम का संदेश बांट रहे हैं, राहुल गांधी प्रेम को फैला रहे हैं, नफरतों को ख़त्म कर रहे हैं। 2014 से जिस तरह हमारे देश में नफरतें शुरू हुई, रहा सवाल जी पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जो बातें करते हैं, अरे माननीय प्रधानमंत्री बिना बोले बिना बुलाए पहुँच गए थे बिरयानी खाने, पहुँच गए थे वहाँ के प्रधानमंत्री की माता जी के पैर छू के आशीर्वाद लेने, अरे तब तो कुछ नहीं कहा। माननीय आडवाणी पहुँच पहुँच चुके थे वहाँ मत्था टेकने, तो कभी Congress ने सवाल पैदा नहीं किया। लेकिन इनको सवाल सिर्फ स्वरा भास्कर के इस यात्रा में शामिल होने से सवाल है, कन्हैया कुमार के शामिल होने से सवाल है। अरे भाई कन्हैया कुमार की बात कहें तो आपकी सरकार देश में, आपकी सरकार प्रदेश में, आप सब कुछ हो, आप चाहो तो सजाए मौत दे दो, आप फांसी पर लटका दो, लेकिन आप टीवी पर बयान देके टेलीविज़न वाले नेता हो बस। लेकिन आज अफसोस ज़रूर मुझे इस बात का हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के और सारे नेता कहते रहे कहते रहे, लेकिन आज Madhya Pradesh के गृह मंत्री माननीय DrNarottamMishra एक विद्वान परिवार से आते हैं और विद्वान व्यक्ति के द्वारा इस तरह के बयान देना और इनको हवा देना मैं नहीं समझता हूँ ठीक नहीं है। ये अगर ऐसे ही रहा तो सरकार सबकी होती है और सरकार सरकार के गृह मंत्री इस तरह के बयान दें तो अब कैसे समझा जाए कि कितनी राहुल फोबिया इनको हो गया है कि ये परेशान है।
हम्म। चलिए मैं मैं जरा इस पे BJP का भी रिएक्शन लेता हूं। जी। हम्म। क्या परेशानी है अभय जी? क्या आपको लग रहा है कि BJP को परेशानी है या कोई भय है उस यात्रा से, या भीड़ से कोई भय है, या फिर कोई फीडबैक ऐसा मिल रहा हो? स्वरा भास्कर आज पहुंची है तो वो कह रहे हैं कि उन्होंने क्या ट्वीट किया मैं उससे कोई लेना देना नहीं, वो हमारा समर्थन करने आई हैं।
दिक्कत तो यही है कि देश में जो बांटने की शक्तियां हैं उनको समर्थन जब कुछ लोग करते हैं तो देश में इस तरह की मानसिकता बढ़ती जाती है और देश के अंदर ही इस तरह की जो जिसे आप कहते हैं कि टुकड़े टुकड़े गैंग टाइप के लोग, फिर उनको उनका मनोबल बढ़ता जाता है। जब इस तरह के ट्वीट किए जाते हों, अभी कश्मीर फाइल्स की फिल्म पर इस्लाम जो अपने इसराइल के निर्माता है उनके समर्थन में किया जाता हो, चाहे अभी सेना के खिलाफ किया जाता हो, तो क्या है गलवान घाटी की घटना? 20 सैनिक जो निहत्थे थे, चीन की सेना ने आकर उन, उन पर जो है बिना उसके हमला कर दिया। एक पुल का निर्माण वो कर रहे थे और उसमें 20 वो बेचारे बिहार रेजिमेंट के थे, संतोष जो लेफ्टिनेंट थे, वो, वो शहीद हो गए और उसके उसकी उस बात को आपने उसका समर्थन कर दिया। वहाँ जो है उसके बाद 50 सैनिक चीन के मारे गए, वो, वो उन्होंने बहादुरी से लड़े वो। तो आप बात छोटी नहीं है, बात इस बात की है कि आप सेना का मनोबल गिरा रहे हैं। आप कश्मीर फाइल्स के लिए वो कहते हैं प्रोपेगेंडा है, बकवास फिल्म है, आप उसका समर्थन करते हैं। आप अपनी चीप पब्लिसिटी पाना चाहते हैं और यात्राओं में ऐसे लोग शामिल कैसे हो जाते हैं जहां एनएसजी की सुरक्षा हो? इसका मतलब है कि आप आमंत्रित करते हैं, आप बुलाते हैं ऐसे लोगों को कि आइए, जिससे कि हमारी उसको जो है यात्रा को थोड़ा सा मीडिया में जगह मिल जाए और मिल जाएगी, उससे और थोड़ा सा विवादित होगी तो लोगों तक बात पहुंचेगी।
हम्म। ये ये एक महत्वपूर्ण बात आपने कही, मैं जरा इस पर मनोज जी से रिएक्शन ले लेता हूं।
लेकिन जी
मनोज जी, क्या स्वरा भास्कर खुद आई थी या वो आ, किसी के द्वारा उन्हें आमंत्रित किया गया था इस यात्रा में?
देखिए विजय, स्वरा भास्कर अकेली नहीं, ऐसे बहुत एनजीओज के लोग काम करने वाले या जो राजनीति से संबंध नहीं रखते, पर्दे के पीछे से राजनीति करते हैं या पर्दे के बाहर नहीं दिखाई देते, वो सब इस यात्रा में दिखाई दे रहे हैं। आप देखिए कुछ दिन पहले कन्हैया कुमार भी आए, अब हम बात कर रहे हैं स्वरा भास्कर की, वो भी यहाँ पहुंची है। तो बुलाया गया या वो खुद आई ये तो वही जाने, पर इतना ज़रूर है कि उनके आने के बाद जो बातें हुई वो ज़रूर एक मौका भारतीय जनता पार्टी को दे दी। पर आप देखिएगा कि लगातार वो यात्रा में चल रही है और संभावना ये भी है कि कल यानी दूसरा दिन जो रहेगा, दसवां दिन, उसमें भी वो शामिल होने वाली आगर पहुंच गई।
हम्म।
तो क्या विधिवत तरीके से राहुल गांधी अपने साथ लेकर उनको चलना चाहते हैं? देखिए विजय, एक चीज और समझना पड़ेगा कि यदि स्वरा भास्कर इस तरह की बातें कर रही हैं, वो अपनी तरह से बात रखने की सबको स्वतंत्रता है, लेकिन बड़ी बात यह है कि हिंदुत्व की बात तो पहले नहीं होती थी, अब तो हिंदुत्व की बात भी हो रही है और खुलकर बात हो रही है।
आप देखिए महाकाल भी जाते हैं राहुल गांधी या फिर ओमकारेश्वर भी जाते हैं, तो फिर बात दूसरी तरफ भी जाती है। हमने उनसे ये सवाल करना चाहा था, हालांकि इसका जवाब उनके पास नहीं था, स्वरा जी के पास, वो कुछ बोली नहीं। उन्होंने ये कहा कि मैं तो ये बंधुत्व की राजनीति करने निकला। और आपको याद होगा कुछ दिन पहले यही हुआ था, हिंदुत्व उग्र है, क्रूर है, और उसके बाद उन्हीं ने कहा था कि भारत जोड़ो यात्रा है वो बंधुत्व की बात करती। तो ऐसा मानकर चल रही स्वरा भास्कर कि भारत जोड़ो यात्रा बंधुत्व की बात कर रही। अब कैसा बंधुत्व है, किस तरह का है, ये तो भारत जोड़ो यात्रा में देखने को मिल रहा है। पर इतना ज़रूर है कि राहुल गांधी अपनी पूरी मेहनत कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं और एक बंधुत्व का भाव भी लोगों के भीतर पैदा कर रहे हैं।
हम्म।
स्वरा भास्कर के आ जाने से इसमें दूसरी लाइन जरूर खड़ी हो गई है और मुझे लगता है वो जैसे जैसे आगे बढ़ेगी और चलती
लेकिन एक एक केमिस्ट्री ये होती है ना कि आप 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 उन लोगों के साथ जब चल रहे हैं जिन लोगों ने विवादित बयान दिए और देश विरोधी बयान ऐसा माना गया उनको, और दूसरा ये कि कहीं ना कहीं वो BJP पर भी हमलावर रहती है, तो शायद मुझे लगता है मैं इस पर अभय जी आपका एक रिएक्शन लेकर फिर मैं चलूंगा स्वदेश जी के पास। वो देश विरोधी भी हैं या BJP विरोधी भी हैं, ऐसा क्या क्या मानते हैं आप लोग? क्योंकि वो आप आप लोगों पर भी ट्वीट करने से, कमेंट करने से हिचकती नहीं है।
देखिए, वो देश विरोधी हों या हमारी संस्कृति के विरोधी हों, क्योंकि उन्होंने हमारे देवी देवताओं पर भी कमेंट किया है, तो वो उनकी क्या मानसिकता है, वो किस अपने वो आपको किस ओर ले जाना चाहते हैं।
हम्म।
तो मेरा तो केवल एक आपत्ति है कि जब राहुल गांधी जी के पास एनएसजी की सुरक्षा है, कोई जा नहीं सकता, मिल नहीं सकता, तो कौन आमंत्रित करता है ऐसे लोगों को जिससे कि वो आए और शामिल हों?
नहीं नहीं, वहां आम आदमी आम आदमी डायरेक्ट जाता है, मैं यात्रा में शामिल रहा हूं साहब, ये कपोल कल्पित बातें मत कीजिए आप।
तो ऐसे ऐसे लोगों को ऐसे लोगों को आमंत्रित करके और यात्रा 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 को पब्लिसिटी लेने के लिए इस तरह के लोगों को लाना और खड़े करना, मैं आपसे कह रहा हूं कि हमारे हमारे मेरे को बात तो रख मेरे को बात तो रखने दे, आप आप, आप
आम आदमी आम आदमी आगे आकर के स्वागत करता है, उनके साथ कदम ताल मिला लेता है। देखिए राहुल गांधी जैसे बहादुर तपस्वी व्यक्ति बिरले होते हैं भारतीय जनता पार्टी में। अगर एक भी नेता, आप बार बार कह रहे हैं ना एनएसजी लगी, इतनी सारी एजेंसियां लगी, कोई अब कैसे आ जाएगा?
मेरी बात बात रख बात रखने दे, बात रखने दे। तो
अरे भाई आम आदमी कार्यकर्ता, एक व्यक्ति तो इतना मजदूर आदमी मेरे सामने इंदौर के पास, वो आगे मिला राहुल गांधी से, क्या उसको भी बुलाया गया था? मैंने अपनी आंखों से देखा, एक थरेट का लड़का दुबे, वो लड़का कह रहा था मेरा फोटो कैसे खींचे, पर वो सामने आया तो घुस के अंदर आ गया।
देखिए, मैं मैं स्वदेश जी की बात समाप्त हो गई तो मैं इतना कहना चाहूंगा, स्वदेश जी मेरी मेरी आप
कुल मिलाकर के राहुल गांधी जी जिस तरह का प्रेम का संदेश दे रहे हैं, वो संदेश के साथ पूरा देश जुड़ रहा है।
नहीं, मैं मैं एक सवाल आपसे करता हूं स्वदेश जी,
और हमने नहीं कहा मानिए
मैं आपसे फिर कह
स्वदेश जी,
तो आप गलत गलत जानकारी मत
रहा हूं,
अभय जी रुकिएगा एक मिनट, स्वदेश जी, स्वदेश जी,
दीजिए, आप सही सही बातें कीजिए, क्योंकि बंसल चैनल एक बड़ा चैनल है और आपको एमपी छत्तीसगढ़ के लोग देख रहे हैं।
देखिए देखिए आप स्वदेश जी मुझे बात रखने दीजिए।
सर जी,
जैसे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है, ये पद यात्रा नहीं पद पाने की यात्रा है, माननीय नरेंद्र मोदी जी ने भी कहा है।
पद पाने की यात्रा होती तो उन्होंने अध्यक्ष छोड़ दी, उनने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था, अभी उनसे कहा गया अध्यक्ष बन जाइए, उन्होंने मना कर दिया।
और ये इस तरह से जो इस तरह से लोगों को जो आमंत्रित किया जा रहा है कि कोई बिना आमंत्रण के कैसे उनके करीब पहुंच जा रहा है, कैसे एनएसजी उन्हें उन्हें जो है अनुमति दे रही है, ये भी एक इस पर भी एक विचार करना चाहिए।
ये सोनिया गांधी के हुए बेटे हैं, जिन सोनिया गांधी ने प्रधानमंत्री की कुर्सी ठोकर मार दी। पूरा देश का, पूरी देश की संसद आके इकट्ठी बैठी, दरवाजे पर धरना दिया, तब
जो लोग हमारे हिंदू देवताओं पर टिप्पणी करते हो, जो लोग हमारे देश के
नहीं अभय
सोनिया गांधी जी ने अध्यक्ष
सैनिकों पर टिप्पणी करते हो,
जी, अभय जी एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अगर
का पद स्वीकार किया। आप कैसे बातें कर रहे हैं साहब?
ये
अगर अगर बंधुत्व की वो बात कर रही हैं और अगर वो राहुल गांधी से प्रभावित हैं और राहुल गांधी तपस्या की बात करते हैं, हो सकता है देर सबेर, मैं उनका पक्ष नहीं ले रहा हूं, लेकिन हो सकता है कि वो सुधरने की बात पर आ जाएं या ये कहें कि वो उनके मन में कुछ ऐसा आ जाए कि नहीं मैं इस तरह के बयान नहीं दूंगी, अब मैं बंधुत्व की तरफ बढ़ रही हूं, क्योंकि राहुल गांधी इसे तपस्या कह रहे हैं और इस तपस्या में क्या वो सहयोग करने के लिए तप, वो तपस्वी बनने के लिए निकली हैं या फिर वो देख रहे हैं कि अभी तपस्या से कितना दूर रहना चाहिए, कितनी कठिन है या नहीं है?
पांडे जी आप विद्वान पत्रकार हैं, मैं, मैं एक मिनट एक मिनट मुझे मुझे आप वो सवाल, उस सवाल में एक सवाल ये जोड़ देना कि क्या माननीय प्रधानमंत्री महोदय जब बिरयानी खाने पाकिस्तान गए थे उस पर कुछ कहेंगे क्या ये?
देख देखिए देखिए मैं मेरे मेरे से मेरे मेरे को जवाब देने दीजिए, मेरा सवाल क्या है, मेरे को जवाब तो देने दीजिए। तो मेरे मैं देखिए मैं आपसे फिर कह रहा हूं कि ये जो
हम्म
पांडे साहब प्लीज
यात्रा है, जैसा
मैं मैं पूछ रहा हूं ना सर, जवाब
आप सवाल कीजिए इनसे।
ये यात्रा है पूरी राजनीतिक यात्रा है, इसको पूरे मैनेजमेंट के तहत पूरा सजाया गया है और कब किस वहां पर किसको लाना है, किसको साथ घुमाना है, किसको चलाना है, इसका सारा का सारा मैनेजमेंट किया गया है।
देंगे। हम्म
इसलिए एक सोची समझी साजिश के तहत ये सारे घटनाक्रम देश में हो रहे हैं। ऐसी ताकतों का मनोबल बढ़ाया जा रहा है जो हमारी सेना, हमारी हिंदू देवताओं, हिंदू संस्कृति पर जो हमला करते हैं, क्योंकि इन्हें जल्दी पब्लिसिटी मिल जाती है।
हम्म नहीं, वो साफ तौर पर कह रही है कि नफरत करने वालों से दूर रहना है, मोहब्बत सिखाना है, तो क्या आ, क्या नफरत कौन फैला रहा है?
ये तो वही तो मैं पूछ रहा हूं, सुदेश जी बैठे बताए ना कि नफरत कौन फैला रहा है।
हम ये कह रहे हैं ना, भाजपा है टुकड़े टुकड़े गैंग।
अगर देश की, अगर देश की, अगर देश की,
अरे टुकड़े टुकड़े गैंग अगर कोई होती है भारत में तो भाजपा है। ये बांटने का काम करती है कुछ लोगों को और बहुत कुछ लोगों
अब मुझे बात तो रखना दे।
हम्म
को आपस में लड़ाने के बाद ऐसा भय, ऐसा डर, ऐसा आतंक देश में फैला दिया
अगर अगर
नहीं, लेकिन स्वदेश जी, स्वदेश जी,
कि मध्य प्रदेश शांति का टापू है, ये भी शांत नहीं रह पाया इनकी साजिशों के चलते।
सुदेश जी,
ये ये एक स...
अगर देश, मैं मेरा मैं मैं एक मैं अपनी बात खत्म कर लूं जो मैं ऐसे आपने पूछा है।
हाँ
अगर देश की खोई हुई अस्मिता, संस्कृति जो जो आक्रांताओं ने आकर हम पर अपने जो है प्रतीक छोड़ के चले गए, अगर हमने उसको सुधारा है, अगर हमने गौरवमय संस्कृति को लौटाया है, तो वो वो कोई नफरत नहीं है, वो कोई नफरत नहीं है, उसको हमने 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 अपने अपने इतिहास को सुधारा है।
अरे साहब, देश जब अंग्रेजों से गुलाम था उस समय, उस समय आप माफिया मांग रहे थे, तब आपको दिखाई नहीं दिया, तब आपको दिखाई नहीं दिया, तब आप जिनको वीर कहते हैं वो सात सात बार लिखित में माफीनामे पेश कर रहे
आप केवल वोट बैंक के लिए उसको ढके रहे, उस, उसको आपने सुना।
स्वदेश जी, स्वदेश जी, स्वदेश जी, एक सवाल मेरा आपसे ये है कि इस यात्रा में स्वरा भास्कर शामिल हुई हैं, तो क्या उन्होंने ये कहा आकर कि मेरे बयानों को हटा दीजिए, पुराना मत देखिए, मैं अब आपके साथ हूं, या मैं Congress की विचारधारा से प्रभावित हूं?
थे, तब आप कहाँ थे?
वो इस यात्रा में शामिल हुई है तो कहीं ना कहीं तो Congress की विचारधारा से प्रभावित होंगी ना।
भारत एक ऐसा देश है साहब, यहाँ मोहब्बतों की बयारें बहती हैं, मोहब्बतों के समुद्र दिखाई देते हैं।
तो एक अकेली मोहब्बत का राहुल गांधी फैला रहे हैं।
आप सुन लीजिए, मोहब्बत का, मोहब्बत का पैगाम राहुल गांधी अगर ना दे रहे होते तो चले थे वो 120 लोग, और आज हम देख रहे हैं कि हर जगह 5 लाख 10 लाख 5 लाख 10 लाख लोग लगातार उनके साथ पद यात्रा में जुड़ते जा रहे हैं।
ये ये सर सर इसी इसी में इसी में उग्र हिंदुत्व की, सर स्वदेश जी, जब आपने पूछा बिरयानी का जवाब लीजिए, उन्होंने नहीं दिया, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं।
जबकि सुनते जाइए आप, जबकि सुनते जाइए सीमाओं पर जी बोलिए,
इसी यात्रा में उग्र हिंदुत्व की बात होती है, कुरूप हिंदुत्व की बात होती है, इसी यात्रा में पाकिस्तान के नारे लग जाते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद की।
बहुत सही सवाल किया आपने।
इसी इसी यात्रा में इसी यात्रा में स्वरा भास्कर शामिल हो जाती हैं, इसी यात्रा में जो है वो हिंदुत्व की और बंधुत्व की बात आ जाती है, तो आपको ये बताइए कि क्या नहीं, ये नहीं लग रहा है कि इस यात्रा का जो उद्देश्य है वो बीच बीच में कहीं भटक जाता है?
देखिए, ये भटकाने का काम भारतीय जनता पार्टी षड्यंत्र कर रही है। लगातार मैं देख रहा हूँ, जिस दिन जो पाकिस्तान के नारे की बात जो सामने आई थी उस समय देखिए आप, देश की इंटेलिजेंस, Madhya Pradesh की इंटेलिजेंस, सारी सारी शक्तियाँ लगी हुई हैं राहुल गांधी को की सुरक्षा देने के लिए, और इतनी भीड़ में कोई व्यक्ति पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे, जिंदाबाद के नारे लगा दे तो पकड़ नहीं पाए आप, आप नहीं पकड़ पाए।
अरे तो पकड़िए ना साहब, पकड़िए,
देखिए
आपकी इंटेलिजेंस कहाँ थी?
पकड़िए उसको।
आपकी इंटेलिजेंस जहां सेंट्रल इंटेलिजेंस और और स्टेट इंटेलिजेंस आपके सामने।
देखिए ये दोनों नाव पे सवार हो रहे हैं, ये हिंदुत्व की नाव पे भी सवार होना चाह रहा है, ये दूसरी नाव, दूसरी दूसरी नाव पे भी सवार एक साथ सवार हो रहे हैं।
और बताएं, और सुन लीजिए, आपके वहां मोदी जी के भी नारे लगाए गए, ये साजिश नहीं तो क्या है?
ये दोनों दो, दोनों दोनों ये डुअल पर्सनालिटी के साथ चल रहे हैं, इस कारण इनकी ये यात्रा भी इनकी डुअल पर्सनालिटी की दिख रही है।
आप बताइए, राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा में मोदी जी के नारे आपने भाजपा के दो कार्यकर्ता भेज दिए और मोदी जी के नारे लगवा दिए, ये षड्यंत्र कर रहे हैं आप।
एक एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, एक अहम और सवाल, फिर मैं अभय जी को समय दूंगा। एक सवाल और आपसे पूछना चाहता हूं। मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि जो स्ट्रैटेजी तैयार हो रही है, इस स्ट्रैटेजी में दो बड़े चेहरे हैं, एक तरफ जयराम रमेश है, दूसरी तरफ दिग्विजय सिंह है। मेरा यही आपसे सवाल है कि ये जो, जो विवादित लोग हैं ना सर, वो जो शामिल हो रहे हैं, तो ये एक स्ट्रैटेजी के तहत हो रहे हैं या कि नहीं साहब यात्रा है जो भी आ जाएगा हम उसको स्वीकार कर लेंगे? ये अलग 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 ऐसे लोगों को जोड़ा जा रहा है। मेरा आपसे फिर सवाल है, जो ऐसे बयान दे चुके हैं जिससे Congress तक किनारा कर लेती है, ऐसे में वो अगर राहुल गांधी के साथ यात्रा पर निकलते हैं तो क्या आप ये पहले से सोच लेते हैं कि हमें जवाब देना पड़ेगा इसका और हम जवाब देंगे, या फिर अभी ये शामिल कर लेते हैं, जो जवाब देना होगा देंगे, या फिर हम इसका कोई जवाब नहीं देंगे?
देखिए, सही बात तो ये है, हम भारत देश के वही नागरिक हैं। यहाँ संविधान लागू जब हुआ था उस समय ये सारी बातें सब तय हो चुकी थी कि आदमी को अपनी बात कहने का पूरा पूरा अधिकार है।
स्वरा भास्कर शामिल करने के पीछे स्ट्रेटेजी क्या है?
अच्छी हो बुरी, पूरी बात मे, मेरी बात पूरी होने दीजिए। शामिल कोई किसी को नहीं करता, लेकिन उनकी यात्रा में इतने लोग शामिल होते हैं, चाहे विद्वान, पत्रकार हों, लेखक हों, विचारक हों। मैं देखता हूँ वहाँ के हर हर विंग से, मतलब एकता परिषद हो, आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, मैंने अपनी आंखों से देखा, वो स्वागत कर रहे हैं। अब आप बताइए, आप, आप सुन लीजिए, तो क्या भाजपा ने भेजा?
अरे तो सर आरएसएस कोई आतंकवादी संगठन है क्या? सर आप ऐसा कह रहे हैं आरएसएस, तो आरएसएस कोई आतंकवादी संगठन है क्या?
लेकिन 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 अगर सवाल, इस सवाल इस सवाल का जवाब जरूर आना चाहिए कि माननीय प्रधानमंत्री दुश्मन देश पाकिस्तान पहुंच गए बिरयानी खाने, इसका जवाब क्यों नहीं दे रहे भाजपा के प्रवक्ता? भाजपा क्यों नहीं दे रही? वो भी तो एक जवाब की जरूरत है। देश चाहता है, जानना चाहता है कि माननीय प्रधानमंत्री दुश्मन देश में क्यों पहुंच गए बिना बुलाए।
सर पीएम रहते हुए, सर पीएम रहते हुए मनमोहन सिंह जी ने अपने कई फैसले लिए, अब उनसे पूछने कौन जाएगा? या या विपक्ष है, आप पूछिए।
मीडिया के माध्यम, मीडिया का कैसा माध्यम है कि उन तक बात पहुंचेगी, भाजपा के प्रवक्ता जवाब दे दे।
सर जवाब ये,
देखिए ये पहले तो मैं आरएसएस वाला जवाब दे दूं इनको।
हम्म,
सरस्वती शिशु मंदिर में रुकने के लिए व्यवस्था इनकी तरफ से मांगी गई थी, वहां वहां सरस्वती शिशु मंदिर में इनको परमिशन दी गई, उन्होंने ये सत्कार किया कि हाँ यहाँ
आपको तो खुश होना चाहिए सुदेश जी।
मैं खुश हूं ना,
यहाँ रुक सकते हैं।
हाँ
मुझे पता है कि राहुल गांधी की यात्रा प्रेम बांट रही है और प्रेम के लिए राजनीतिक लोग आप आप फैला रहे हो।
हाँ अब हाँ तो ये ये यही तो हमारा यही तो हमारा प्रेम है, यही तो हमारा प्रेम है कि आपने आपके लोगों ने कहा, हम लोगों ने हमारे सरस्वती शिशु मंदिर ने कहा कि हाँ रुक जाइए।
टुकड़ा टुकड़ा गैंग के सदस्य अगर हैं तो भाजपा के लोग हैं।
हाँ तो सरस्वती शिशु मंदिर में रुकने की व्यवस्था इनके द्वारा मांगी गई थी और हमारे सरस्वती शिशु मंदिर का जो प्रबंधन है विद्या भारती का, उसने उसकी परमिशन दी।
टुकड़ा और टुकड़ा गैंग भाजपा को कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। ये दूसरों पर उंगली, आप किसी एक पर उंगली उठाएंगे तो तीन उंगली आपकी तरफ खुद अपने आप हो
चलिए मैं मैं अभय जी, अभय जी
तो जी
जाएंगी और आप पर ही आ
को पूरा समय दे रहा हूं।
मैं आऊंगा आऊंगा स्वदेश जी आपको, अभय जी
उंगली है ये,
और उसके बाद उसके जी और उस, इसलिए जो बार बार ये आरएसएस पे उंगली उठा रहे हैं, वो तो जब उन, उन
अपना जवाब पूरा कर ले।
उंगली नहीं, उनने समझा है कि राहुल गांधी क्या है।
हाँ, पहले आप मुझे जवाब तो दे, तो मैं मेरी जवाब तो देने दीजिए। तो यही है हमारा प्रेम और सत्कार कि हमारे यहाँ मांगी गई है, उन्होंने यात्रा को रुकने के लिए जगह मांगी गई कि वहां कमरे ज्यादा है, वहां रुका जा सकता है।
आप उंगली कह रहे हैं ना,
तो हमारे हम लोगों ने बिना राजनीतिक विद्रोह के, हालांकि आरएसएस कोई कोई राजनीतिक संगठन नहीं है, विद्या भारती वहां संचालन करती है, उसने इनको परमिशन दिया।
लेकिन इसके इतर इसके इतर सरकार क्या कर रही है? सरकार सीमाओं पर पुलिस लगा रही, कलेक्टरों को आदेश दे रही कि गाड़ियां ज्यादा नहीं आनी चाहिए, मीडिया को मीडिया को परमिशन ना हो, मीडिया अंदर न जाने पाए।
इसलिए
ये आप बताइए, आप इधर आप कह रहे हैं कि आपके आपने कहा सेतुबंधन को, ये आपने
अब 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 ये ये बात करते हैं प्रधानमंत्री, अब ये बात करते हैं प्रधानमंत्री,
चलिए मैं एक रिएक्शन में लेता हूं
कहा, आपकी
अब अब
सर, मैं आप दोनों को रोक रहा हूं, आप
सरकार और भाजपा क्या कर रही है
अब बात तो
दोनों को रोक रहा हूं।
कि
अब ये बात करते हैं,
मनोज जी, मनोज
महाकाल के दर्शन को जाए
ए, एक मिनट,
जी मैं रोक रहा हूं, स्वदेश जी आपको, स्वदेश
तो मीडिया अंदर न जा पाए।
अब ये
और
जी आपको एक एक
बात
अभी एक महीने पहले माननीय प्रधानमंत्री महोदय आए।
रिएक्शन सर, सर आप दोनों को रोक रहा हूं, सर आप दोनों को रोक रहा हूं। मनोज जी, ये जितने भी अब आगे भी लोग जुड़ेंगे, तो क्या ये एक स्ट्रैटेजी हो गई है Congress की कि जो BJP के खिलाफ बोला हुआ व्यक्ति हो, जिसने सोशल मीडिया पर आग उगली हो, जिसने कुछ ऐसे बयान दिया हो जो कि बहुत शॉकिंग हो, कम से कम उसे तो यात्रा में शामिल करना है।
देखिए विजय, अब ये जितना मैं समझ पा रहा हूँ, भारत जोड़ो यात्रा में बीते तीन चार दिन से लगातार चल रहा हूँ, तो मुझे लगता है कि अब ये रणनीतिक तौर पर क्या है ये तो Congress ही बेहतर समझ पाएगी। पर जो मेरी बात हो रही है, आप देखिए, आप हिंदुत्व की बात भी कर रहे हैं जैसा मैंने शुरुआत में कहा, और बंधुत्व की बात भी कर रहे हैं। अब भला किससे होगा, हिंदुत्व से होगा या बंधुत्व से होगा? क्योंकि भारत तो बंधुत्व की बात हमेशा करता रहा, उसमें कोई नई बात तो है नहीं। लेकिन बात जब जहां जहां जैसे मंच देखते हैं उस मंच पर आप हिंदुत्व की बात भी करने लगते हैं, बंधुत्व की बात भी करने लगते हैं, पर फिर स्वरा भास्कर जैसे लोग भी शामिल हो जाते हैं जो अपने तरह से विवादित। हम ये नहीं कहते कि वो भारत के विरोध में है या बाकी चीज़ें हैं, लेकिन जो बयान आते हैं वो तो विवादित आपको कर ही देते हैं। तो हमें लगता है बहुत रणनीतिक तौर पर राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा चल रही है। इसमें कई ऐसे एनजीओ, कई ऐसे लोग शामिल हैं, चाहे वो किसान आंदोलन से जुड़े हुए लोग रहे हों या जो बार बार दूसरी पार्टी को निशाना बनाते रहे हो, सरकार को निशाना बनाते रहे। और जाहिर सी बात है विजय, देखिए Congress विपक्ष में है और जो उसके सामने पार्टी विपक्ष होगी यानी भारतीय जनता पार्टी, उसके जो विरोध में होंगे वो उसको अपने साथ जोड़ना चाहेगी।
जी
लेकिन इसके नुकसान और फायदे जरूर Congress को मुझे लगता है समझना पड़ेगा। और यदि ऐसे लोग शामिल होते रहेंगे तो जो यात्रा, जो राहुल गांधी की पैदल यात्रा चल रही है, ये तो सच है, ये।
चलिए, इसके क्या फायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे, मनोज जी मैं आपसे फिर बात करूंगा, लेकिन सवाल यह है कि मैं तीस सेकंड आप दोनों को दूंगा, मैं तीस सेकंड आप दोनों को दूंगा सर, समय कम है। सवाल यह है कि ये यात्रा मध्य प्रदेश से गुजर रही है, यहां यात्रा हिंदुत्व को लेकर आई थी और विवाद हिंदुत्व से शुरू हुआ था, तो फिर एक विवादित व्यक्ति यहां शामिल होता है। इन विवादों के पीछे, विवादों के पीछे के एंगल को समझिए आप। मैं सीधे आपसे जुड़ रहा हूं अभय जी, तीस सेकंड है आपके पास। आपका उन बयानों को लेकर विरोध है या स्वरा भास्कर को लेकर विरोध है या यात्रा को लेकर है?
देखिए, हमारी तो देश विरोधी उन मन, जो हमारे देवी देवताओं के विरोधी मानसिकता का विरोध है। और जो जैसा कि हमारे साथी ने कहा कि पीओके के जो वहां गए प्रधानमंत्री जी वहां गए, तो मैं उसको कह दूं कि प्रधानमंत्री जी एन गए हो वहां, लेकिन प्रधानमंत्री ने धारा 370 भी जम्मू कश्मीर से हटाई और पीओके भी हम लेंगे।
अरे भैया पाकिस्तान की बात कही तुमने, भारत की बात क्यों करने लगे?
पर कोई निर्णय भारतीय जनता पार्टी ने सारे निर्णय लागू किए अपने, इसलिए भारतीय जनता पार्टी कभी अपने नीति और अपने सिद्धांतों से कभी पीछे नहीं हटी।
सर आपके तीस सेकंड खत्म हो गए। अभय जी आपके तीस सेकंड खत्म हो गए। स्वदेश जी, स्वदेश जी आप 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 आप, आप अपनी बात रख दीजिए।
मैं ये मानता हूँ भारत जोड़ो यात्रा से भारत भारत पांड्या जी, भारत जोड़ो यात्रा से भारतीय जनता पार्टी बहुत ज़्यादा अंदर से भयभीत है, परेशान है, हलाकान है।
क्या और लोग ऐसे दिखाई देंगे जो जो विवादित लोग हैं?
इनकी हलाकान इसी समझ में आती है कि माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने इस बार इस भारत जोड़ो यात्रा के विरुद्ध भाषण भाषण में अपने में अपने में कहा है।
नहीं तो आप आप इन विवादित लोगों को लाकर भय पैदा कर रहे हैं क्या?
माननीय प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री पूरे देश का होता है और भारत जोड़ो यात्रा अगर कोई एक व्यक्ति निकाल रहा है, कोई राजनीतिक दल का कोई एजेंडा नहीं है, वो वो राहुल गांधी ने पदयात्रा शुरू की।
सर, भारत यात्रा के दौरान तमाम बातें जो प्रधानमंत्री को लेकर कही जाती है, मेरा एक सवाल है आपसे कि राहुल गांधी बहुत कम प्रधानमंत्री पर हमला करते हैं जब भी वो बोलते हैं।
जी देखिए, हम भारत देश के उसके नागरिक हैं जो अधिकार हमको संविधान देता है, वो गलत काम करेंगे तो निश्चित रूप से विरोध।
सर, एक बात वो तपस्या की करते हैं, हिंदुत्व की करते हैं, बंधुत्व की करते हैं, उसमें स्वरा भास्कर आपको हिंदुत्व और बंधुत्व से जुड़ी हुई लगती है क्या?
कुल मिला देखिए, ये Congress है, ये भारत है, इसमें हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, इस नारे को चरितार्थ करने का नाम ही भारत है।
चलिए चलिए चलिए, इस मुद्दे को, उस मुद्दे को बहुत बेहतर समझने के लिए जनता के ऊपर छोड़ देते हैं, जनता के ऊपर छोड़ देते हैं, वो डिसाइड करेगी कि स्वरा भास्कर इस यात्रा में शामिल हुई है तो क्या उनकी उनकी अपनी क्या पॉलिसी है, वो क्या सोचते हैं।
अन्यथा भारत के टुकड़े टुकड़े करने के लिए भाजपा पूरी साजिश रच रही है।
कमेंट करके यूट्यूब पर, Facebook पर जरूर बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए, बातचीत के लिए। बहस गर्म में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।